बहु को रोटिया बना कर नहीं खिला सकती पता नहीं किस जन्म की दुश्मनी निकाल रही है मुझसे ऐसी चुई मुई बनकर बैठी रहती है जैसे मेरे आने से पहले आठ दस नौकर चाकर आके पीचे फिरते रहते थे थे थोड़ा बहुत हाथ पैर हिलाने से कौन सा शरीर घीच जाएगा इनका सब कुछ मेरे भरोर से छोड़ कर बैठ जाएंगी बाहर से ठक कर आओ और फिर घर में आते ही रसोई में लग जो वंदना घीचने हुए अपना सारा गुस्सा रसोई में बरतनों पर निकाल रही थी ऐसा नहीं था कि उनकी सास सुपमनी जी को बहु क कि बरबराहट को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल रही थी वंदना एक पड़ी लिखी लड़की थी उसका सपना था कि वो अपने पैरों पर खड़ी होगी उसने नौकरी के लिए कहीं जगा आवेदन भी दे रखा था इस बीच जब उसके लिए अनिकेट का कोई उसे नौकरी करने से नहीं रुकेगा आखे इतना पढ़ने लिखने के बाद वो घर पर नहीं बैठ सकती अनिकेट और उसके घर वालों को इस बात से कोई आपती नहीं थी कि उनकी बहु नौकरी करेगी इसलिए दोनों तरफ से खुशी-खुशी से रिष्टा हो गया शादी की कुछ दिनों बाद ही वंदना का जॉइनिंग लैटर आ गया जिस दिन वंदना ने अपने सस्राल वालों से कहा था कि अब वो नौकरी करेगी तो उसके सास रुकमर्डी जी ने सारे परिवार के सामने कह दिया था बहु नौकरी करे इससे मुझे कोई आपती नही कि मैं बहु को रोटिया बना कर खिलाऊंगी मुझे पता है कि अगर मैं एक बार इस भवन में फस गई तो जिनकी भर नहीं निकल पाऊंगी उस वक्ट सबको रुकमर्डी जी की बाते सुनका हैरानी तो ही उनके पती ने तो ये भी खह दिया कि मुझे नहीं पता था कि मेर सीधी सरल पत्नी भी सास बनते ही अपना रूप बदल लेगी लेकिन इन सब बातों का रुकमर्डी जी पर कोई असर नहीं हुआ वो तो अपनी जित पर आड़ी थी खैर वंदना को तो नौकरी करनी ही थी क्योंकि घर की थोड़े से काम के लिए वो अपनी इतनी अच्छी नौकरी तो नहीं छोड़ सकती थी वहीं उसके पती और ससुर जी ने भी नौकरी की इजादत दे दी थी तो वो फिर कहां रुकने वाली थी इस समस्य का ये हल निकाला गया कि घर की कामों के लिए एक काम वाली और खाना बनाने के लिए को को रख ली गई खाना बनाने वा बाकि सब घर वालों को इस रूटीन की आदत हो गई थी लेकिन मुश्किल तो तब होती थी जब कभी खाना बनाने वाली छुटी ले लेती थी ऐसा ही कुछ इन दो दिनों से हो रहा था जिस कारण से वंदना खिजी हुई थी ऑफिस से आकर रोटिया बनाना उसे बहुत बड दाती रहती और रोटिया बनाती रहती बाद में अपनी मा से फ邯ुक पर भर भर कर शिकायद करती जिसके बाद उसे थोड़ा सा सुकून मिलता था कुछ दिनों बाद बाद वंदना की होने वाली भावी भी नौकरी पेशा थी वंदना की मा आने सगाई के वक्त ही खुश होते हुए गर्व से कह दिया वही मैं तो और सासों की तरह नहीं हूं जो बहु के आने पर हाथ पर हाथ धर कर बैठ जाओं जब अभी तक पूरा घर समाल रही थी तो अब क्यों नहीं मेरी बहु को मेरी तरह से पूरी छूट रहेगी जब एक म मा अपने बच्चों को रोटिया बना का खिला सकती है तो बहु को क्यों नहीं खिला सकती बहु तुम निश्चेंट होकर नौकरी करना रसोई मैं संभाल लूँगी वंदना की मा के उच्छ विचार सुनकर उसकी होने वाली भावी का पूरा परिवार और खुद वंदना भ पड़े दिल की है काश मेरी सास भी आपकी तरह होती लेकिन मेरी किस्मत में ये सुक कहां मेरी सास को तो बस होकम चलाना आता है मुझे गर्व है कि मेरी माँ इतने खुले विचारों की है अपनी चिरचिडाहाट निकालते हुए वंदना बोली कुछ दिनों में ही वंदना क बाबी ने अपनी नौकरी जोइन कर ली वंदना की मा भी अपने बहु को हतेलियों पर रखती थी सुबह उसका नाश्ता टेफिन फिर रागर खाना भी तयार करती थी अपने हातों से परोशक सब को खाना खिलाती थी उनकी बहु भी मम्मी जी मम्मी जी करती हुई अपनी पसंद नापसंद बताती रहती थी जिसे वन्दना की मा बड़े चाओ से पूरा करने में लगी रहती थी तो जुर्षी खुशी धिन बीट रहे थे लेकिन ये प्रक्रिया धीरे धीरे अब उदासीन्ता में बदल रही थी वंदना की भावी तो अब कुछ भी ना करने की आदत पड़ गई थी एक दिन जब वंदना फोन पर अपनी मा से बात कर रही थी तो उसकी मा बस रो पड़ी बेटा मैं इतना करती हूँ तेरी भावी के लिए फिर भी उसे मेरी कदर नहीं अरे मेरी दी हुई छ चैन होते हुए पूछने लगी कुछ क्या बेटा अब तो सब कुछ हो मुझे ही कहती है ओफिस से आने के बाद एक गलास पाने के लिए भी मुझे आवास देती है नाश्ते में थोड़ी देर हो जाए तो मदद करने के बज़ाए गुस्सा होकर यूँ ही बिना खाय चली ज आप मा है कोई नौकरानी नहीं भावी नौकरी करती है इसका ये मतलब नहीं कि आप पर हुकम से लाएंगी गरच्टे हुए वंदना बोली किस मुझे कहूं बेटा पहले तो खुद मैंने ही आगे बढ़कर कुलहारी पर अपना पैर दे मारा फिर शिकायत किस से करूं तेर अपनी सास को कुछ भी कहे लेकिन समदन जी का ये फैसला सही था कि वो बहु को रोटिया बना कर नहीं खिलाएंगी एक बार वो सबकी नजरों में बूरी अकड़ सास तो बन गई लेकिन आगे के लिए कम से कम अपना आत्म सम्मान तो बचा लिया अब ना तो तू नहीं को ना होता मा की बाते सुनकर वंदना निशब्द हो गए भारी मन से उसने फोन रख दिया बहार हॉल में आकर देखा तो सास ससुर अराम से बैठकर बाते कर रहे थे बाते करते करते उसकी सास अपने नाखनों पर नेल पेंट लगा रहे थी जिसे देखकर ससुर जी उन्हें अब बुडापे में ये फैशन करके किसे दिखाओगी मेरी तो नजर भी कमजोर हो गई है किसी को नहीं दिखाना मुझे मैं तो अपनी खुशी के लिए लगाती हूँ सारी उम्र तो घर ग्रस्ती में उलजी रही अब अवकास्त का वक्त आया है तो अपने शौंग तो स्कुरा उठी सही तो कह रही है ममी जी एक घरनी को अपने लिए वक्त ही कम मिलता है पहले अपने बच्चों को पाल पोस कर बढ़ा करो फिर कामकाजी बहु आ जाये तो उसे और उसके बच्चों को संभालो काश मेरी माने भी मेरी सास की तरह पहले ही कह दिया होता कि बहु को रोटिया बना कर नहीं खिला सकती दोस्तों यह छोटी बात है बट बहुत जादा माइने रखती है अगर आपको यह जानकारी पसंद आई तो इसको शेर कीजिए अपने पैरेंट्स के साथ ताकि वो भी इस बात को समझ सके और वीडियो पसंद आई है नियू है तो फॉ लाइक करें बबाइटी